तो आज हम पात करेंगे जो हमारी फ्लाज्मा मेंब्रें है उसकी पर्मिल्डिक के बारे में तो उसके मतलब कह सकते हैं कि जो मेंदें होती है आज बात मैंब्रें तो और अगयों पर्मिल्डट के स्ारी चीज़ों आज सकते हैं यह का इस असी जा करी है कौण से चीज rozp करें मकोई है या नहीं तो इसकी एक सन्थैटिक से भावन बना लिए उसके ुसके संतरशे है तुम नहीं परटिकल का दूजन गे Blair Gill रिए और का ऊग़ने में तो इसकी बावन है तो ठीक है drink तो टॉपिक है हमारा जो पर्मीविल T-Cross Plasma Memorine तो सबसे पहरे हम नोने यहां पर बात किये जो आज हम बात करने चाले हो है हाईडरोफोबिक मॉलेकुल्स हाईडरोफोबिक एंड हाईडरोफिलिक टूटाइप पर मॉलेकुल्स होते हैं अब मतलब बाहर है तो देखें की इसली पर्मीविल्टी कहा है जादा है तो देखें एसली क्रोफ दा अगर हम बात करें उसके बाद small बड़ते हैं अंचार्जट अंचार्जट है यह कौन से जो polar molecules है जैसे क्या हो गया water हो गया urea misto ठीक है तो they can also permeable to plasma membrane ठीक है उसके पार माई पास कौन से आते हैं यहां के जैसे small थे यहां ठीक है large uncharged polar molecules जैसे माई पास क्या हो गया glucose and the sucrose अब यह क्या है देखे रहां also permeable the plasma membrane बटे यहां पे इसके permeability अगरें तो दीरे दीरे कम होती जाएं ठीक है उसके बाद अगर हम बाहत करें आइंस की ठीक है आइंस आइंस आसे sodium chloride potassium ठीक है तो इनकी permeable यह क्या है they cannot cross the plasma membrane तब यह cross नहीं कर सकते plasma membrane को okay अब यह तो इस तरह से हम कह से कि लेकिन plasma membrane के cross है जो cell है जिसे मारा बना हुआ हमने कहा कि आइंस है इसके लिए permeability नहीं है ठीक है लेकिन हम लोग को पता है कि आइंस भी body के भी जरूरे cells के लिए भी जरूरत है तो it means यह तो हमने synthetic system में plasma membrane की बात की है कि हमने देखा कि कौन से चीज़े खुद permeable है और कौन से चीज़े नहीं अगर हम cell की बात करें हमें पते कि sodium potassium का exchange basically होता है आइंस का exchange भी cell में basically होता है तो वो किन कानों के कान कौन से reason ऐसे हैं कि जिसके कान वो permeability बनती है जो हमारी plasma membrane के cross है उसकी permeability बन जाती है अब हम उसके बारे में देखेंगे तो उससे पहले अगर हमें कोई यालिक्डन बन के पूछें से हम Agency की कौन से molecules है सबसे जादा अज़से हैं और कौन से सबसे कम से फोर्स कॉरों हमारे मैं पास एक कोशन आया हुआ है और उसकीम मैं पास कुछ इस तरहा से टी Helen मौलेजिए हैं कि कि इस मैंने हाँ न 2nd ठीक है जैसे हम और molecules की नाव यहां पर मैंने इस तरह से यह लिखी ची जा रहे हूं ठीक है और इनको कोला की इन सब में से कौन से ज़्यादा पर्मियबल है ठीक है अगर हमें इस तरह से कौन से काम है इस तरह से हमा हाई टू लो या लो टू हाई पर्मियबल्टी के accordingly देखन हो तो किस तरह से मुझको मेंटेन करेंगे अगर हम से पोचें CO2 और oxygen यह सबसे जादा पर्मियबल होंगी ठीक है देन आजाएगा हमारा water molecule देन आजाएगा हमारा glucose ठीक है एंडेन आजाएगा हमारा sodium तो इस तरह से क्या है इसकी relative पर्मियबल्टी हम निकाल सकते हैं हमें हें जो हाइड्र फोबिक मॉलेकल है यह स्मौल अंचार्ज है देन लाज़न चार्ज है जो पोलर मॉलीकल और रास्क में मालिकों नहीं है तो यह तो पात इसकी हमने करती है यह चीज़ हो गए अब हम कह रहे थी कि जो पलाजमा मेमरिंटी क्रॉस होती कैसे है जो कम प्रमियाबल है उनकी रगादो जट जो बिल्कुल भी परमियबिल्टी अक्रास दे नहीं तो वह किस तरह से उनके एक्सचेंज है जो सेल म उसकी probability नहीं होती across the cell membrane तो वहाँ पर क्या है प्लाजम मेंब्रेंट की cross तो उसकी probability कौन मेंटेन कर रहा है तो उसके लिए हमारे पास से हम पे two transport system होते हैं basically कौन कौन से एक होता है हमारा active transport एक होता है passive transport तो यहाँ पर हमारे पास क्या है basically हम कह सकते हैं two transport system present है first one is the passive and second is the active transport अब active और passive का मतलब क्या हुआ मतलब क्या है यहाँ पे हम इस दो transport system मिल गए जिसकी विएसे हम कैसे कि cell के membrane के cross ions का भी movement basically हो रहा है passive system कौन सा हो गया जिसमें क्या है simply diffusion होते है transport की मतलब जैसे हमने कहा यहाँ पे क्या है hydrophobic molecules simply diffuse करते है small uncharged pore molecule से यह भी diffuse करते है जाहे large थे तो उस पे पैसर में हम क्या करें कि simply particles है जो वो diffuse कर रहे है along the concentration gradient अब यह का मतलब क्या हुआ हुआज का around the concentration gradient मतलब क्या है यहाँ पी अगर हमारे पास यहाँ पास यहाँ पे एक रूम हमने देख लिया है तो इसमें क्या है यहाँ पे क्या है पर्फ्यूम की जो फ्रेग्रेंस है इस साइड की उसके पार्टिकल्स हमने क्या रहे हैं अब यहाँ पे क्या है कोई भी इंसान खड़ा है तो उसके पास प्रफ्यूम के पार्टिक भी बास भी दिराइज पार्टिकलि उसको भी फ्रेग्रेंस हो, जो basically फील होने लग जाएंगी, इट मीज्ट क्या है जो पार्टिकल्स हो सिरी वो डिफूज कर रहे हैं, लॉग दर कंसंट्रेशन ग्रेदिेंट ग्रेडियन, की सुरुरत निपड़ी, simply जो पार्टिकल्स है वो डिफ्यूस करें, एक होता है वारा पस एक्टिव ट्रांस्पोर्ट, एक्टिव ट्रांस्पोर्ट में क्या है, जब क्या है हमाने, with the help of energy, ATP की जरुरत पड़ती है, वहां पे एक्टिव की जरुरत पड़ती है, वहां पे ड अब यहां पी है, against, against मतलब क्या हुआ, कि उसके opposite, against मतलब क्या हुआ, opposite, अब क्या कह रहे है, यह पार्टिकल्स, high concentration to low concentration भी जा रहे है, यह कह रहे है, ठीक है, from the low concentration कहलो आप, to high concentration, तो it means क्या है, उल्टा काम हो गया, पहले भी यहां पे फ्रेग्रेंस और जादा थी, अब अब ही वही पे उन पार्टिकल्स को, जैसे हम स्पोस्पोस करों है, ठीक है, पार्टिकल्स पहले भी यहां से जादा थे, और हम जो पार्टिकल्स की दर और थोड़े बहुते, उनको भी वापस इदर लेकाने की कोशिश करें, तो it means हम opposite काम करें, इसके लिए हमें क्या है, ATP एनरजी यहां पे जरून अध़ पड़ती है, जब हम बात करें कि पैसिप की जो किसमें था, हमने गाता कि पार्टिकल्स यह तो हो गई, जो simply diffuse कर रहे हैं, एक तो जो करें simply जैसे यह diffuse कर रहे थे, अब यहां पे पैसिप में भी क्या होता है, सम्टाइम्स यहां पे जो क् channels होते हैं, वो भी help करते हैं, जो particles को basically उनकी movement को, पैसिप में कौन help करते हैं हापे, carrier and channel protein, ठीक है, carriers and channels, sports कर रहे हैं यहां पे एक जाप्तर अगराम देना चाहें, sports कर रहे हैं यहां आप में एक बुक है, ठीक है, तो यहां पे मैंने उस बुक को थर्ड या फोर्ट बेंच पर पास-on करना है, ठीक है, मैं सीधे इतने मंदब उसके लिए क्या है, मैं सीधा कर बुक को ऐसे पकड़ा हूं, वहां तक पहुंच में लिए, तो वहां पी क्या है, हम इक जुरुत एक जैसे हमने carrier, carrier क्या होगा है, जो student first bench पर बैठ है, मैंने उसको कड़ाई, उसने आग क्या होगे, कुछ carrier present होगे, जो particular molecules को क्या करेंगे, carry कर देंगे cell के बाहर से, और उसको क्या करेंगे, फिर अंदर में आएंगे, तो carrier का ये काम होगा, ये सी हम बात करेंगे आगी, जब हम basically active and passenger transport है, उसके बार में थोड़ी detail से देखेंगे, कि किस तरह से इसके diffusion होती है, औ किस तरह से carrier और चानल में अगरा, वो काम करते हैं, तो आज का video basically क्या था हमारी फार्मेविरिंटी के उपर, ट्रांस्पोर्ट सिस्टेम active and passive, उसके बार में हम आज में स्कुस करेंगे, और अगर आपका ये वीडियो अच्छा रगा हो, तो वीडियो का लाइक सुन का, शियर किसी का साल से अपने फ्रेंट्स का और चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिएका, थिंक्यू!